आज मैं इस वीडियो में bhabhi ko patane के लिए, भाभी को वश में करने के लिए एक ऐसा तीव्र vashikaran टोटका बतलाने जा रहा हूं जो कि कभी खाली बार नहीं जाता है। देखिएगा, बहुत सारे मेरे भक्त हैं जो कि अपने भाभी को वश में करना चाहते हैं, अपने भाभी को अपने प्यार में बेचैन करना चाहते हैं और बहुत सारे मेरे भक्त हैं जो कि अपने भाभी को पटाना चाहते हैं, अपने मुट्ठी में करना चाहते हैं। उन भक्त के लिए ये बहुत ही आसान सा vashikaran टोटका है जिसके प्रयोग से वो अपने भाभी को पटा सकते हैं। देखिएगा, मात्र दो लौंग के चमत्कार से ही आप अपने भाभी को अपने वश में कर सकते हैं, अपने मोहब्बत में बेचैन कर सकते हैं। देखिएगा मेरे भक्तों, ये जो दो लवंग है, इसी प्रकार से आपको दो लौंग लेना है जिसका फूल टूटा फूटा नहीं होना चाहिए। और जैसे ही दोनों लौंग को लीजिएगा, ध्यान दीजिएगा कि आप इस दोनों लौंग को उस भाभी के शरीर में किसी बहाने टच करके स्पर्श कर ले। जैसे कि मान लीजिए ये आपकी भाभी इस रास्ते से जा रही है, आप इधर से जा रही है, इस प्रकार से ठेका भी दीजिएगा तो इस vashikaran टोटका का असर हो जाएगा। जैसे उस भाभी के शरीर में इस लौंग को स्पर्श कर लीजिएगा, इस लौंग को लेकर आप किसी भी बेल के पौधे के पास में जाइएगा और वहाँ पे चुपचाप बैठ जाइएगा। बैठने के बाद में आपको इस लौंग को निकालना है। जैसे ही निकालिएगा, दोनों लौंग को ठीक अपने इस प्रकार से हाथों में रख लीजिएगा। जैसे कि बाएं में उस भाभी का नाम ले लीजिएगा और अपना नाम दाएं में लेकर रख लीजिएगा। उसके बाद में उस भाभी का चेहरा अपने मन में बसा लीजिएगा, अनुमान लगा के, ठीक है ना। जैसे ही मन में बसाइएगा, इस प्रकार से नाम लेते हुए इस प्रकार से आपको लौंग में लौंग स्पर्श करना है, यानी कि रगड़ना है। जैसे ही रगड़ना खत्म होगा, इस दोनों लौंग को इस प्रकार से आपको सटाना है और सटाकर अपने सर से इक्यावन बार उल्टा घुमा लेना है और उल्टा घुमाकर अपने दाएं पैर के तलवे से दबा देना है। मान लीजिए आप इस प्रकार से अपने दाएं पैर के तलवे से दबा दिए हैं। जैसे ही दबाइएगा, पूरब दिशा की तरफ में घूमिएगा। उसके बाद में घूमकर बोलिएगा एक छोटा सा मंत्र उस भाभी के नाम के साथ में, जिससे ये टोटका सिद्ध हो जाएगा और अपना असर दिखलाना चालू कर देगा। उस भाभी के दिल में आपके लिए प्यार जगाएगा, मोहब्बत पैदा करेगा। जिस मंत्र को हम बतलाते हैं आप सब नोट कीजिएगा। ओम त्रीम त्रीम अमुक वसम कुरु कुरु स्वाहा, इस प्रकार से बोलना है। और इस मंत्र में हम जहाँ पे अमुक बोले हैं वहाँ पे उस अपने भाभी का नाम लेना है, चाहे पड़ोस वाली हो या आपकी भाभी हो जिसे आप पटाना चाहते हैं, उसका नाम के साथ में जैसे ही इस मंत्र का जाप खत्म होगा, फिर से दोबारा मंत्र को बोले, तिबारा बोले, चार बार बोले, पांच बार बोले, यानी कि इसी प्रकार से इस मंत्र का जाप एक सौ आठ बार कर देना है। जैसे एक सौ आठ बार खत्म हो, पैर के नीचे दबाए हैं इस प्रकार से जो लवंग, इस दोनों लवंग को उठाना है और ले जाकर अपने तकिए के नीचे दबाकर रात को सो जाना है। फिर अगले दिन सोना है और दो दिन बाद, चार दिन बाद जैसे ही रविवार आए, रविवार के दिन इस लौंग को उठाए और उठाकर किसी भी बहते हुए पानी के पास में जाए और इसको आपको उस पानी में धो देना है और इस लवंग को अपने पर्स पॉकेट में रख लेना है। फिर देखिएगा चमत्कार, आपकी भाभी आपके ऊपर दीवानी हो जाएगी।